एपिसोड नंबर 106 की स्टार्टिंग होती है और हमें तीन दिन बाद का समय दिखाया जाता है, जहां वान बाई मन में कह रही होती है, अब तो एक हफ़्ता बीत चुका है और क्या चांगवन ने प्रॉब्लम सॉल्व कर ली होंगी। और तभी वान बाई का फ़ोन रिंग होने लगता है और फिर वान बाई फ़ोन उठाती है और मन में कहती है, ग्रैंडमा का कॉल और फिर वो कॉल उठाती है और कहती है, हेलो। फिर सामने से एक लेडी कहती है, वान बाई, मैं तुम्हारी ग्रैंडमा की पड़ोसी बोल रही हूँ। फिर वान बाई उनसे कहती है, हेलो, और आप मेरी ग्रैंडमा के घर पर। और फिर वो ओल्ड लेडी चिल्लाते हुए कहती है, तुम तुरंत घर वापस आ जाओ, तुम्हारी ग्रैंडमा भी खतरे में है। ये सुन वान बाई शॉक्ड होते हुए कहती है, क्या? फिर वो लेडी कहती है, वो अचानक बेहोश हो गई और अभी उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट किया है, जल्दी से तुम वापस आ जाओ। फिर वान बाई तेज़ी से बाहर निकलते हुए कहती है हाँ ठीक है। और फिर सीन शिफ्ट होकर वान बाई वहाँ पहुँच जाती है और वो ओल्ड लेडी उसे देखकर कहती है, वान बाई। और वहीं वान बाई हाँफते हुए कहती है, मेरी ग्रैंडमा कहाँ पर है? क्या वो इमरजेंसी रूम में है? और फिर वो ओल्ड लेडी वान बाई का हाथ पकड़ती हुए उससे कहती है, तुम शांत हो जाओ और ध्यान से मेरी बात सुनो। तुम्हारी ग्रैंडमा बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है और इस उम्र में कुछ भी हो सकता है। और फिर वान बाई रोते हुए कहती है, मेरी ग्रैंडमा कैसी है? वो ओल्ड लेडी रोते हुए कहती है, अब तुमको मज़बूत होना होगा, वो हमें छोड़कर चली गई। ये सुन वान बाई शॉक्ड होते हुए कहती है, क्या? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, उनकी सर्जरी तो बहुत अच्छे से हुई थी। फिर वो ओल्ड लेडी वान बाई को संभालते हुए कहती है, वान बाई तुमको रियलिटी को एक्सेप्ट करना ही होगा, वो हमें छोड़कर जा चुकी है। और वान बाई अपनी ग्रैंडमा को याद करते हुए मन में कहती है, कैसे, वो कैसे जा सकती है? नहीं ग्रैंडमा, और फिर वो बेहोश हो जाती है। वो ओल्ड लेडी वान बाई को संभालते हुए कहती है, वान बाई वान बाई उठो, डॉक्टर प्लीज़ हेल्प मी। और फिर सीन शिफ्ट तरह में कुछ देर बाद का समय दिखाया जाता है, जहां वान बाई को होश आ जाता है और वो मन में कह रही होती है, क्या हो रहा है? और वहीं उसके सामने यांग फेंग होता है और उसे होश में आता देख यांग फेंग उससे कहता है, वान बाई तुम जाग गई। और वहीं वान बाई उसे देख मन में कहती है, यांग फेंग। और फिर यांग फेंग वान बाई को उठने में मदद करता है और उससे कहता है, वान बाई अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? और फिर वान बाई उससे कहती है, यांग फेंग मेरी ग्रैंडमा। तभी यांग फेंग उससे कहता है, वान बाई मैं ये सब जानता हूँ, मरे हुए लोग वापस नहीं आ सकते। वान बाई प्लीज़ तुम मज़बूत रहो और अभी भी तुम्हारी ग्रैंडमा के अंतिम संस्कार के लिए मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। फिर वान बाई कहती है, हाँ मुझे पता है। और फिर यांग फेंग उससे कहता है, वान बाई चंगवन कहाँ है, वो इस समय तुम्हारे साथ क्यों नहीं है? फिर वान बाई कहती है, वो अमेरिका गया हुआ है। और तभी वान बाई का फ़ोन वाइब्रेट होने लगता है और फिर वो दोनों फ़ोन की तरफ़ देखते हैं और वहीं यांग फेंग मन में कहने लगता है चांगयान। और फिर वान बाई कॉल उठाती है और कहती है चांगयान। और फिर चांगयान सामने से कहता है, वान बाई मैं अभी ऑफ़िस में हूँ और मैं अभी आंटी को वापस जाने देता हूँ, वो इतने दिनों से बिज़ी थी। और वान बाई क्या तुम ठीक हो? और वहीं वान बाई उसकी बातें सुन मन में कहने लगती है, नहीं मैं चांगमन को ये बात नहीं बता सकती, वो अभी बहुत ही ज़्यादा थका हुआ होगा और मैं उसे और परेशान नहीं करना चाहती। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 106 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलता है आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।